नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई लिखाई खूब अच्छे से आप कर रहे होंगे। 2022 बीत चुका, लेकिन 2022 के करंट अफेयर 2023 में भी इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर एक डेढ़ साल पुराने अक्सर आपसे पूछ लिए जाते हैं। जनवरी से लेके दिसंबर 2022 के उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर हम आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं। जो प्रश्न हम देखने जा रहे हैं 240 प्रश्न हैं, लेकिन इनके साथ जो व्याख्या हम करेंगे कम से कम इतने प्रश्न और आपके तैयार हो जाएंगे। तो आप लोग इसको क्वेश्चन के साथ साथ में व्याख्या सहित तैयार करने की कोशिश करिए। मैं ओम पांडे, आपका गाइड, आपका दोस्त। चलिए शुरू करते हैं और लेते हैं पहला प्रश्न। उत्तर प्रदेश में स्थित निम्नलिखित रेलवे स्टेशन के पुराने और नए नाम दिए हुए हैं, कौन सा युग्म सही सुमेलित है? Mughalsarai railway station Pandit Deendayal Upadhyay junction के नाम से अब जाना जाएगा। Faizabad railway station Shri Ram railway station के नाम से जाना जाएगा और Jhansi railway station Veerangana Lakshmibai railway station के नाम से जाना जाएगा। फैजाबाद रेलवे स्टेशन का नाम अयोध्या रेलवे जंक्शन किया गया है, ना कि श्री राम, तो ये गलत हो जाएगा। तो पहला और तीसरा यहां पर सही है। जब भी नाम परिवर्तित होते हैं प्रश्न बनते हैं। वर्ष 2022 के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 29 बच्चों को प्रदान किए गए। उत्तर प्रदेश के कितने बच्चों को ये पुरस्कार मिला? तो उत्तर प्रदेश के बच्चे थे तीन, टोटल बच्चे थे 29, उसमें बॉयज थे 15 और जो गर्ल्स थी वो थी 14। तो तीन बच्चों को ये पुरस्कार दिया गया। इसमें एक लाख रुपए नगद दिए जाते हैं और साथ में प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? शिवांगी सिंह गणतंत्र दिवस परेड 2022 में भारतीय वायुसेना की झांकी का हिस्सा थी। 2022 की जब परेड हुई तो ये थी उसमें हिस्सा। केवल पहली महिला फाइटर जेट पायलट है जो हिस्सा बनी और वह उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले की रहने वाली है। और इसकी जो झांकी थी भारतीय वायुसेना भविष्य के लिए बदल रही है, ये थीम के साथ रखी गई थी इस बार। ये पहली नहीं थी, आपको याद होगा भावना कंठ का नाम। भावना कंठ पहले हिस्सा बन चुकी है, महिला फाइटर जेट पायलट भावना कंठ। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जहां पर भी केवल पहली इस टाइप के शब्द आए तो वहां पर आपको ध्यान ज्यादा देना होता है। निम्नलिखित में से किस शहर में भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी स्थापित की गई? 2024 में पैरा ओलंपिक गेम्स होने वाले हैं, उसमें भारत की परफॉर्मेंस अच्छी हो पाए तो इसलिए लखनऊ में, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है, लखनऊ में पैरा बैडमिंटन अकादमी, भारत की ये पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी है जो स्थापित की गई है। ओमिक्रोन के लिए विकसित आरटीपीसीआर किट ओम का विकास किस संस्थान के द्वारा किया गया?
इसकी सबसे खास बात है कि किसी सरकारी संस्थान के द्वारा पहली किट थी जो डेवलप की गई थी ओमिक्रोन के लिए और नाम रखा गया था इसका ओम, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान, जिसने इसको डेवलप किया था। और केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? ये उत्तर प्रदेश के लखनऊ में स्थित है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ वहीं पर स्थित है। दो घंटे में ये परीक्षण का परिणाम दे देता था, तो ये बहुत महत्वपूर्ण था। 2022 से आईपीएल में लखनऊ और अहमदाबाद दो नई टीमें हिस्सा ले रही हैं। लखनऊ की टीम का नाम, तो लखनऊ की टीम का नाम बहुत सारा पोल कराया गया था, लोगों से सजेशन लिया गया था, फिर लखनऊ सुपर जायंट्स रखा गया था। ये ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर कभी आपसे पूछ लिया जाए तो कि इसकी किसने, इस जो लखनऊ फ्रेंचाइजी है इसकी कमान किसने संभाली थी, तो ये के एल राहुल थे जिनके हाथ में इसकी कमान थी। Tata power renewable energy limited ने उत्तर प्रदेश के प्रयागराज और बांदा इसमें कुल कितने मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजनाओं को शुरू किया? तो मेगावाट की अगर बात की जाए तो 100 मेगावाट की ये परियोजनाएं थी, ये ऑप्शन ही इसका करेक्ट हो जाएगा। और अगर पैसे की बात की जाए तो इसमें लगभग, मतलब पैसे आपसे पूछे नहीं जाएंगे, छोड़ दीजिए इसको। सालाना इसमें 221.26 मिलियन यूनिट से अधिक के उत्पादन की बात कही गई थी कि इतना उत्पादन इसमें हो जाएगा। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, 100 मेगावाट दोनों स्थान भी इंपॉर्टेंट है। लाल बहादुर शास्त्री के संबंध में असत्य कथन आपको पहचानना है कि इसमें कौन सा है। 11 जनवरी 2022 को लाल बहादुर शास्त्री की छप्पनवीं पुण्यतिथि मनाई गई। उनका नारा था जय जवान जय विज्ञान, जय किसान जय विज्ञान। 2 अक्टूबर 1904 में ये वाराणसी के मुगल सराय में इनका जन्म हुआ था और चौसठ से छियासठ तक भारत के दूसरे प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने कार्य किया था। जय विज्ञान इसमें जोड़ा था ए बी वाजपेयी ने, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने इसमें जोड़ा था। इनका नारा था जय जवान जय किसान। तो ये बी ऑप्शन इसका करेक्ट, क्योंकि यही गलत है और असत्य कथन ढूंढना है तो ये करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने नेपाल सीमा के पास चार गांवों को राजस्व गांव घोषित किया। ये किस जिले में स्थित है? भारत और नेपाल की सीमा मिलती है। उत्तर प्रदेश के कई जिले हैं जो उससे सटे हुए हैं, इनमें बहराइच, लखीमपुर ये भी है। तो बहराइच के चार गांवों को, चार जो गांव थे बहराइच के, उनको घोषित किया गया राजस्व ग्राम। एक समुदाय है वनटांगिया, तो वनटांगिया जो समुदाय है ये म्यांमार से औपनिवेशिक शासन के दौरान पेड़ लगाने के लिए लाए गए लोग थे। अब ये ऐसे जंगलों में रहते हैं, जंगलों में भाई इनके क्या अधिकार हैं, उनको सीमित करना भी जरूरी है और कुछ अधिकार देना भी जरूरी है। तो अगर राजस्व ग्राम घोषित कर दिया जाए तो उसको व्यवस्थित किया जा सकता है। तो एक ऐसा प्रशासनिक क्षेत्र जिसको राजस्व ग्राम बोला गया, जो वहां पर लोगों को कुछ सुख सुविधाएं भी दे सके और उनके अधिकारों को वो अधिकारों से वंचित ना हो और साथ में गलत अधिकार भी ना हो, इनको भी नियंत्रित कर सके, इसलिए ये प्रयास किए जाते हैं। तो ये बहराइच के चार गांव थे। तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में उत्तर प्रदेश को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? 2018 में जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा ये पुरस्कार शुरू किए गए थे। अभी तीसरा पुरस्कार जो दिया गया उसमें यूपी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। देश की पहली मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन का शुभारंभ कहां पर किया गया? हनी प्रोसेसिंग वैन खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने इसको शुरू किया, उस विभाग के द्वारा ये शुरू किया गया। आठ घंटे में 300 किलोग्राम शहद ये प्रसंस्कृत करने की क्षमता रखती है। और एक गांव पड़ता है सिरोरा और ये पड़ता है गाजियाबाद में, वहीं पर सबसे पहले इसको शुरू किया गया था। सीसीईए, सीसीईए का मतलब क्या है? आर्थिक कार्यों की मंत्रिमंडलीय समिति। उसने भारत के हरित ऊर्जा कॉरिडोर के दूसरे चरण के लिए 12,031 करोड़ की मंजूरी, इतने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। तो उत्तर प्रदेश सहित कितने राज्यों को इसमें शामिल किया गया है? तो एक तो यूपी है, यूपी के अलावा छह और हैं, तो टोटल है सात। उत्तर प्रदेश के अलावा गुजरात, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक, केरल, राजस्थान, तमिलनाडु, ये टोटल सात है, एक यूपी इसमें है, तो सात इसमें राज्य शामिल किए गए हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला की स्थिति को रखी। मेरठ में एक स्थान पड़ता है सरधना, और सरधना के दो गांव, दोनों गांवों का नाम भी आपको ध्यान रखना है। सरधना ये कस्बा है, दो गांव हैं सलावा और कैली। तो सलावा और कैली ये दो गांव जहां पर ये यूनिवर्सिटी बनाई जा रही है, दो जनवरी 2022 को जब पहला दिन था नए साल का, उसके जस्ट दूसरे दिन मोदी जी ने इसकी आधारशिला रखी थी। 700 करोड़ रुपए की लागत से इसको बनाया जाएगा, बन रहा है। 540 बॉयज और 540 गर्ल्स इसमें प्रशिक्षण ले सकेंगी, इसमें एडमिशन ले सकेंगी, सीख सकेंगे। भारत अमेरिका सैन्य सहयोग समूह की बैठक का 19वां संस्करण उत्तर प्रदेश में कहां पर आयोजित किया गया? आयोजन उत्तर प्रदेश में किया गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है यूपी करंट में। यह आगरा में आयोजित किया गया। 18 पहले हो चुके थे आयोजन, ये 19वां आयोजन था, 19वां संस्करण था इसका। आगरा में इसको आयोजित किया गया। किस संस्थान ने एक बायोडिग्रेडेबल नैनो पार्टिकल बनाया है जिसका उपयोग फसलों को बैक्टीरिया और फंगल बीमारियों से बचाने के लिए रासायनिक आधारित कीटनाशकों के विकल्प के रूप में किया जा सकता है? जो कीटनाशक डाले जाते हैं, खरपतवार नाशी डाले जाते हैं, वो हमारे फूड चेन में भी शामिल हो जाते हैं, इन्वायरमेंट के लिए भी नुकसानदायक होते हैं। आईआईटी कानपुर ने एक प्रयास किया बायोडिग्रेडेबल नैनो पार्टिकल बनाने का कि वो उसी में समाप्त हो जाए, गल जाए और हमारी फूड चेन में शामिल ना हो, कोई हानिकारक प्रभाव ना हमारे ऊपर डालें, कम सांद्रता के मिट्टी में घुलने वाले, मिट्टी पे कोई बुरा प्रभाव न डालने वाले और मानव स्वास्थ्य पे बुरा प्रभाव न डालने वाले ये पार्टिकल हैं। अगला जो प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की किस वन्यजीव अभ्यारण्य को रामसर स्थल घोषित किया गया? रामसर स्थल आपको पता होगा, एक रामसर समझौता हुआ था आर्द्रभूमि के संरक्षण और सतत उपयोग को बनाए रखने के लिए। तो उत्तर प्रदेश का जो बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य है उसको रामसर स्थल घोषित किया गया था। और इसी के साथ जामनगर का जो गुजरात में पड़ता है खिजड़िया पक्षी अभ्यारण्य, उसको भी रामसर स्थल घोषित किया गया था। उस समय उनचास हो गई थी इनकी संख्या, बाद में ये पचास क्रॉस हो गई है, इक्यावन रामसर स्थल। बाद में कुछ अब और अपडेट होगा तो हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन जब ये घोषित किया गया था तो उनचास इसके साथ संख्या हो गई थी। तो खिजड़िया भी याद रखिएगा, खिजड़िया गुजरात भी आपसे पूछा जा सकता है। तो ये रामसर स्थल यहाँ पर घोषित किया गया था। अगला जो प्रश्न है, गणतंत्र दिवस परेड 2022 की सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में उत्तर प्रदेश की किस झांकी को चुना गया? वैसे टोटलिटी में देखा जाए, लोकप्रियता की दृष्टि से महाराष्ट्र की झांकी सबसे सर्वश्रेष्ठ थी, मतलब सर्वश्रेष्ठ थी वो। लेकिन सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में जो चुना गया था वो काशी विश्वनाथ झांकी को चुना गया था। उत्तर प्रदेश ने इसको प्रेजेंट किया था, काशी विश्वनाथ झांकी। तो काशी विश्वनाथ, पूरा काशी बदल गया, नए तरीके से उसको अब मंदिर को बनाया गया, आसपास की चीजों को परिवर्तित किया गया। तो इसी पे एक झांकी, इसी थीम पे एक झांकी थी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? राष्ट्रीय महिला दिवस तेरह फरवरी को मनाया जाता है, बिल्कुल सही बात है, अलग से भी प्रश्न बन सकता है। तेरह फरवरी को भारत की कोकिला सरोजिनी नायडू की जयंती होती है, इसी कारण से इसको मनाया ही जाता है। सरोजिनी नायडू अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित होने वाली, यहाँ पे नोट करिए, कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित होने वाली पहली महिला थी। गलत बात, वह उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल थी। पहली जो महिला थी ये भारतीय महिला थी। अगर यहाँ पर कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली भारतीय महिला लिखा होता तब तो ये सही होता, लेकिन पहली भारतीय महिला नहीं लिखा है इसलिए गलत है, क्योंकि पहली महिला के तौर पर किसको चुना गया था कमेंट करके आप हमको बताएंगे, इतिहास आपने पढ़ा होगा। गीता प्रेस गोरखपुर के राधेश्याम खेमका को निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया, कौन सा पुरस्कार उनको दिया गया है? तो 2022 का पद्म विभूषण पुरस्कार इनको दिया गया था। गीता प्रेस गोरखपुर धार्मिक पुस्तकों का संपादन करती है, उसका प्रकाशन करती है और सस्ते दरों पर उसको उपलब्ध कराती है। केवल खर्चे के नाम पे आपसे बस जो अमाउंट लिया जाता है वो, बाकी ये बिजनेस से ज़्यादा एक श्रद्धा भाव, एक सेवा भाव इस प्रेस में पाया जाता है। केन बेतवा लिंक परियोजना किन राज्यों को लाभ पहुंचाएगी?
केन बेतवा लिंक परियोजना जो है बड़े दिन से पेंडिंग है और 2022-23 का जो बजट था उसमें एग्रीकल्चर के क्षेत्र में जो घोषणाएं हुई थी तो उसमें केन बेतवा लिंक परियोजना को भी लगभग चौवालीस हज़ार छः सौ पाँच करोड़ रुपए धन आवंटित करने की बात भी कही गई थी। हमारा जो बुंदेलखंड का क्षेत्र है वो पूरा सूखा पड़ा रहता है, वहाँ पर गरीबी भी बहुत है क्योंकि खेती भी नहीं हो पाती। तो उस क्षेत्र को अगर डेवलप्ड करना है तो ये बहुत लाभदायक परियोजना मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच में। अगला जो प्रश्न है, वरिष्ठ साहित्यकार डॉक्टर रंगनाथ मिश्रा का निधन हो गया, वो किस विधा के जनक थे? तो गीत विधा तो आपने सुनी होगी, एक विधा है अगीत। अगीत विधा के जनक थे, बहुत कम लोग हैं अगीत विधा में, बिरले रचनाकार उसके ये थे। एक संस्था भी है अगीत परिषद, उसके संस्थापक भी थे, लखनऊ वेस्ट ये साहित्यकार, और इनका भी निधन हो गया है। और इनको उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का रंगनाथ मिश्रा जो पुरस्कार है, तो डॉक्टर रंगनाथ मिश्र सत्य उत्तर प्रदेश हिंदी साहित्य संस्थान का साहित्य भूषण सम्मान, तो उससे भी इनको विभूषित किया गया था, है ना, रंगनाथ मिश्रा जी को। वरिष्ठ साहित्यकार थे इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। केजीएमयू उत्तर प्रदेश के कितने जिलों में कैंसर मरीजों के लिए सहायता केंद्र प्रारंभ कर रहा है? यहाँ पर जो रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट है उसने एक पहल की है, केजीएमयू के रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट ने रेडियोथेरेपी शुरू करने की ये पहल है और छह जिलों में इसने काम भी कर डाला है, गोरखपुर, वाराणसी, अयोध्या, कन्नौज, सैफई, प्रयागराज, यहाँ पर इसने शुरू कर दिया है। और छह और जिले हैं जिसमें गोंडा है, रायबरेली है, बाराबंकी, बहराइच है, प्रतापगढ़ है, जहां पर ये आगे इन सेंटरों का विस्तार करने जा रहा है कि वहां पे रेडियोथेरेपी की सुविधा मिल पाए। तो टोटल सिक्स प्लस सिक्स, तो टोटल ये ट्वेल्व डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पर ये अपना ये शुरू कर रहा है सहायता केंद्र कैंसर मरीजों के लिए। National para power lifting championship में उत्तर प्रदेश के एथलीटों ने पांच पदक जीते जिसमें शामिल हैं तो दो स्वर्ण, दो रजत और एक कांस्य पदक उत्तर प्रदेश के एथलीटों ने जीता था। और ये कहाँ पर हुई थी ये भी आपको ध्यान रखना है। ये कोलकाता में आयोजित हुई थी, मार्च में 2022 में कोलकाता में इसका आयोजन किया गया था। 20 से 29 मार्च 2022 तक आगरा में आयोजित होने वाले ताज महोत्सव की विषय वस्तु क्या थी? तो आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा था, तो आज़ादी के अमृत महोत्सव के संग ताज महोत्सव के रंग, इसी थीम के साथ ताज महोत्सव मनाया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? योगी आदित्यनाथ ने 25 मार्च 2022 को लखनऊ के अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम में दूसरे कार्यकाल के लिए शपथ ली। तैंतीसवें मुख्यमंत्री हैं। वह लगातार दूसरे कार्यकाल जीतने वाले उत्तर प्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री हैं और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने शपथ ग्रहण कराया। तो तीसरे नहीं, लगातार दो कार्यकाल जीतने वाले फर्स्ट प्रथम मुख्यमंत्री हैं। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बाकी इसमें बातें सब सही दी थी। निम्नलिखित में से किस संस्थान ने रोगियों में बिना चीरफाड़ के सर्वाइकल कैंसर का पता लगाने का तरीका ढूंढ निकाला?
तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के जो डॉक्टर्स लोग हैं उन्होंने ये एक विधि ईजाद की है। इसके पहले टिश्यू बायोप्सी की जाती थी और उसी से पता लगाया जाता था सर्वाइकल कैंसर के बारे में। काफ़ी दर्दनाक, काफ़ी दर्द भरा ये तरीका हुआ करता था और अब ये सही है। भारतीय निशानेबाज सौरभ चौधरी ने आईएसएसएफ विश्व कप 2022 में 10 मीटर एयर पिस्टल का स्वर्ण जीता। वो उत्तर प्रदेश के किस जिले के रहने वाले हैं? जब आप कोई बड़ा काम कर जाते हैं तो आप ही नहीं, आपका जिला, आपका गांव, आपका आपसे संबद्ध जितने भी लोग हैं सब कुछ इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सौरभ चौधरी जो है ये मेरठ के रहने वाले हैं। मेरठ का एक छोटा सा गांव, पिताजी इनके किसान, और इन्होंने कई पुरस्कार जीते हैं। 19 साल के अभी ये भारतीय शूटर हैं। और सौरभ चौधरी ने जर्मनी के माइकल वाल्ड को हराया था, जो आईएसएसएफ की बात हम कर रहे हैं विश्व कप की, तो उनको हरा दिया था। कलीना गांव पड़ता है कहां पर? मेरठ में, वहीं के रहने वाले हैं। आप जब कोई बड़ा काम करते हैं तो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? प्रोफेसर दीपक धर बोल्ट्जमैन पदक से सम्मानित होने वाले प्रथम भारतीय बने। आईआईटी कानपुर के पूर्व छात्र हैं। सांख्यिकी भौतिकी के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए इनको पुरस्कार दिया गया है। तीनों बातें ये सही हैं। प्रत्येक वर्ष दिया जाता है यह गलत है, हर तीन साल पे यह पुरस्कार दिया जाता है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय ध्रुपद मेला 2022 का आयोजन कहां पर किया गया? बहुत सारे घाट हैं, कहां पर? वाराणसी में। वहां पर एक घाट पड़ता है तुलसी घाट। तो ध्रुपद मेला अंतर्राष्ट्रीय मेला था और वाराणसी के तुलसी घाट पर इसका आयोजन किया गया था। 2 मार्च 2022 को तुलसी घाट पर 5 दिनों के लिए यह मेला आयोजित हुआ था। ये जो मेला है ये महाराजा बनारस विद्यान्यास एवं ध्रुपद समिति के तत्वाधान में किया जाता है और प्रत्येक वर्ष फरवरी और मार्च के महीने में ये आयोजित किया जाता है। संगीत उत्सव यहाँ पर होता है। ध्रुपद मेला है तो संगीत उत्सव होता है। उत्तर प्रदेश काडर के किस अधिकारी को भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? उन्नीस सौ सतासी बैच के ये आईएएस ऑफिसर हैं और इनका नाम है देवाशीष पांडा। देवाशीष पांडा दो साल के लिए जनवरी 2022 में इस पद पर बैठे। इसको आपने सुना होगा I R D A I, I R D A I है ना, तो इसको भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण कहते हैं, जो इस नाम के अनुरूप आप जान भी सकते हैं। यहाँ पर डिटेल बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके पहले सुभाष चंद्र खुटिया थे, उन्हीं की जगह पे इनको चुना गया है। हिंदी साहित्य सम्मेलन का तिहत्तरवां अधिवेशन कहाँ पर आयोजित किया गया?
हिंदी साहित्य का जो सम्मेलन है वो 27 सालों के बाद में प्रयागराज में आयोजित किया गया था। प्रयागराज में इसके पहले भी कई बार सम्मेलन हो चुके हैं और उन्नीस सौ चौरानवे में अंतिम बार हुआ था। उन्नीस सौ चौरानवे से 27 साल के बाद में ये आयोजन हुआ और सात बार अभी तक प्रयागराज में इसका आयोजन किया जा चुका है। ये तिहत्तरवां अधिवेशन वैसे था। लखनऊ से उत्तराखंड के बीच बनने वाले 300 किलोमीटर लंबे एक्सप्रेसवे का नाम क्या रखा जाएगा? लखनऊ से ये उत्तराखंड को कनेक्ट करेगा। गोमती नदी के किनारे किनारे जा रहा है, इसलिए इसका नाम गोमती एक्सप्रेसवे रखने की बात कही जा रही है। ये जो शहर हैं जिनको कनेक्ट करेगा उसमें दो बहुत मतलब शहर और एक स्थान है। दुधवा नेशनल पार्क को ये जोड़ेगा और उत्तराखंड का जो नैनीताल है, नैनीताल हल्द्वानी जो पड़ता है, हल्द्वानी को जोड़ते हुए ये निकलेगा। किस घाट को नमो घाट के नाम से जाना जाएगा? बहुत सारे घाट है वाराणसी में, उसमें एक है खिड़किया घाट। खिड़किया घाट से जब आप आगे बढ़ेंगे तो खिड़किया घाट के आगे बढ़ने पे आपको एक आदिकेशव घाट मिलेगा। तो खिड़किया से आदिकेशव के बीच में जो जगह है उसी जगह पे ये नमो घाट डेवलप किया जाएगा। ये ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और खिड़किया घाट पर नमस्कार मुद्रा की एक आकृति भी लगाई जाएगी, पचहत्तर फीट ऊंची होगी और ये वाराणसी में होगा, इतना तो आपको ध्यान रखना ही है। घाट जहां भी बात आए तो पहले आप सोच लीजिए, ज्यादातर आपको वाराणसी से प्रश्न वो घाट वाले मिलते हैं। संगीत नाटक अकादमी द्वारा वाराणसी में हुआ पुतुल उत्सव का आयोजन किस घाट पर हुआ, किस घाट पर यह आयोजन किया गया? तो ये घाट है अस्सी घाट। ये ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। तो पांच बड़े शहरों में आयोजन इसका हुआ था, उसमें एक वाराणसी भी था। और विश्व कठपुतली दिवस जो होता है तो उसी के अवसर पर यह पुतुल उत्सव आयोजन किया गया था। स्मार्ट सिटी मिशन की ओर से फरवरी की जारी रैंकिंग में भोपाल पहले स्थान पर है। उत्तर प्रदेश में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा, ये ध्यान रखिएगा। ये फरवरी 2022 में जो रैंकिंग जारी की गई थी उसकी बात हो रही है। लखनऊ इसमें शीर्ष स्थान पर नहीं, सॉरी वाराणसी इसमें शीर्ष स्थान पे था। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वैसे इसमें शीर्ष स्थान पे कौन था? भोपाल, लेकिन यूपी में जो शीर्ष स्थान प्राप्त किया था वो किसने प्राप्त किया था? वाराणसी ने। निम्नलिखित में से किसे विज्ञान का प्रतिष्ठित खोसला राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आईआईटी कानपुर के प्रोफेसर हैं जिन्होंने जी प्रोटीन युग्मित रिसेप्टर्स की संरचना, कार्य और मॉड्यूलेशन के क्षेत्र में रिसर्च किया है।
इनको खोसला अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया प्रोफेसर अरुण शुक्ला। निर्यात तत्परता सूचकांक 2021 के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह सूचकांक नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया। लगातार दूसरे साल गुजरात प्रथम स्थान पर रहा। उत्तर प्रदेश को द्वितीय स्थान प्राप्त हुआ, गलत है। कर्नाटक को इस सूची में तीसरा स्थान मिला है, सही है। सेकंड स्थान पर यहाँ पर रहा है महाराष्ट्र, तो ये सी वाला यही गलत है, यही सही हो जाएगा। हमेशा सही ही सही नहीं होता, कहीं कहीं पे गलत भी सही होता है, तो ये ध्यान रखिए। Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? बड़ा पुरस्कार है, उस्ताद अमजद अली खान, इनको दिया गया है Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement पुरस्कार। महाराष्ट्र के थाने शहर में ये एक आयोजन हुआ था, वहीं पर दिया गया है। जहां तक बात है हरिप्रसाद चौरसिया की, बहुत बड़े ये बांसुरी वादक थे। प्रयागराज में 1 जुलाई 1938 को इनका जन्म हुआ था। और ये जो पुरस्कार है, ये सॉरी, ये अमजद अली खान नहीं, यहाँ पे तो कोई ऑप्शन ही नहीं, अब्दुल समी खां को दिया गया है। अब्दुल समी खां को ये दिया गया है, ठीक है। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अब्दुल समी खां। अगला जो प्रश्न है, और अब्दुल समी खां भी जो है वो कौन होंगे, ये जरा हमको कमेंट करके बताइएगा कि इनके बारे में आप क्या जानते हैं। कॉमन सेंस आपका क्या कहता है। उत्तर प्रदेश को राष्ट्रीय जल पुरस्कार में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ। सर्वश्रेष्ठ जिला श्रेणी में उत्तर प्रदेश के किस जिले को सर्वश्रेष्ठ जिला पुरस्कार प्रदान किया गया? तो सर्वश्रेष्ठ जिला श्रेणी में ये 2022 की बात है, मुजफ्फरनगर को सर्वश्रेष्ठ जिला पुरस्कार दिया गया था। किसको? मुजफ्फरनगर, उत्तर प्रदेश में पड़ता है, तो उसको दिया गया था। अगला जो प्रश्न है, पद्म पुरस्कार 2022 की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? व्यक्ति और पुरस्कार, राधेश्याम खेमका पद्म विभूषण, कल्याण सिंह पद्म विभूषण, नलिनी अस्थाना पद्म विभूषण, डॉक्टर कमलाकर त्रिपाठी पद्मश्री। तो कमलाकर त्रिपाठी पद्मश्री सही है, कल्याण सिंह पद्म विभूषण और राधेश्याम खेमका पद्म विभूषण ये सही है। नलिनी अस्थाना जो है इनको कला के क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार दिया गया था, ये भी ध्यान रखना है आपको। ये पद्मश्री था। क्या था? पद्मश्री था। तो ये सी ऑप्शन यही गलत है, सी ऑप्शन यही सही हो जाएगा। सतीश महाना उत्तर प्रदेश की 18वीं विधानसभा के 23वें अध्यक्ष बने। वो कितनी बार विधानसभा सदस्य चुने जा चुके हैं? तो ये 8 बार सदस्य चुने जा चुके हैं। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कानपुर नगर की महाराजपुर सीट से सतीश महाना अट्ठास अठारहवीं विधानसभा के अध्यक्ष चुनने से पहले वहां पे चुने गए। उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार विधायक बने थे, उसके बाद लगातार विधायक बनते ही रहे। आठवीं बार ये विधायक चुने गए हैं। और पहले ये दो, जो पहली सरकार थी, दूसरी सरकार नहीं, ये तो योगी सरकार दो है, 2.0 है। महाना योगी सरकार फर्स्ट में औद्योगिक विकास मंत्री भी थे, ठीक है, और विधानसभा की कई समितियों के ये अध्यक्ष भी रहे थे। उत्तर प्रदेश सरकार की किसके द्वारा ओम्बड्सपर्सन लोकपाल ऐप विकसित किया गया? तो ये विकास हुआ है ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा। लोकपाल ऐप जो है, ओम्बड्सपर्सन ऐप जो है, ये ग्रामीण विकास पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा डेवलप किया गया है। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार भारत का शीर्ष सब्जी उत्पादक राज्य कौन बन गया है? तो ये जो आंकड़े थे 2021-22 के, जब तक नए आंकड़े नहीं आते हैं यही चलेंगे। तो शीर्ष सब्जी उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश था। सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। पूरे इंडिया में, ऑल ओवर इंडिया, ये यूपी फर्स्ट पोजीशन पे। उत्तर प्रदेश के कितने जिलों की तहसीलों को मिलाकर एक नया जिला आंवला बनाए जाने का प्रस्ताव रखा गया है? तो ये तीन, तीन तहसीलों को मिला के ये बनेगा। बरेली, बदायूं और रामपुर जिले की इसमें तहसीलें शामिल की जाएंगी। बरेली, बदायूं और रामपुर की, और आंवला डिस्ट्रिक्ट बनाया जाएगा। विगत पांच वर्षों में जेम पोर्टल से खरीदारी के मामले में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? उत्तर प्रदेश इतना बड़ा है ना कि यहां पर कुछ भी किया जाएगा तो प्रथम ही हो जाएगा, तो ये पहला स्थान है। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पांच वर्षों में जेम पोर्टल से सबसे ज्यादा खरीदारी उत्तर प्रदेश में हुई है। दूसरे स्थान पर गुजरात है और तीसरे स्थान पर सेकंड पे आपका हो जाएगा गुजरात और थर्ड पे स्थान हो जाएगा मध्य प्रदेश का। हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा किस जिले में स्कूल चलो अभियान की शुरुआत की गई? तो मुख्यमंत्री, ये 4 अप्रैल की बात है, 4 अप्रैल 2022 को पहुंचे श्रावस्ती। तो श्रावस्ती में इन्होंने ये शुरुआत की थी स्कूल चलो अभियान की। उत्तर प्रदेश का पहला मेगा टेक्सटाइल पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? मेगा टेक्सटाइल पार्क लखनऊ में स्थापित करने की बात हुई है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पीएम मित्र योजना के तहत लखनऊ से जब आप हरदोई की तरफ बढ़ेंगे तो लखनऊ हरदोई रोड पे 1000 एकड़ जमीन में ये टेक्सटाइल पार्क स्थापित करने की बात चल रही है पीएम मित्र योजना के तहत। पूरे देश में 7 टेक्सटाइल पार्क बनने हैं, उनमें से एक ये रहेगा। उत्तर प्रदेश में कहां पर सबसे ऊंचा हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म स्थापित किया जाएगा? प्रदेश का सबसे ऊंचा हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म, तो ये नोएडा में स्थापित किया जाएगा। कहां पर? नोएडा में। हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म ये 72 मीटर ऊंचा होगा।
और अभी तक बयालीस मीटर ऊंचा हमारे यहाँ था। अब इस प्लेटफॉर्म की मदद से अग्निशमन विभाग 35 मीटर ऊंची इमारत में भी आग पर काबू पाने में सक्षम हो जाएगा, ऊंचाई से पानी डाल सकेगा वो। उत्तर प्रदेश सरकार कितने और शहरों में पुलिस कमिश्नरेट व्यवस्था लागू करने जा रही है, ये घोषणा हुई थी। अभी तो ये जो प्रश्न है ये और अपग्रेड करने की जरूरत है, लेकिन लखनऊ, वाराणसी, गौतम बुद्ध नगर और कानपुर चार शहर में पहले से इसने लागू की थी। बाद में गाजियाबाद, मेरठपुर, प्रयाग, मेरठ, प्रयागराज और आगरा, ये चार और शहर इसमें जोड़ने की बात हुई थी, तो टोटल आठ शहर हो गए। डी ऑप्शन। अब और अपग्रेड होगा तो उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की राशि बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? तो ये जो राशि है ये पंद्रह हजार रुपये हुआ करती थी, अब इसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया? पच्चीस हजार रुपये। मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल की छठी बटालियन को कहां स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? तो छठी बटालियन जो है ये अयोध्या में स्थापित की जाएगी। उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल की ये बटालियन होगी। और इसके पहले देखा जाए तो जो पांच बटालियन है उसमें लखनऊ, गोरखपुर, प्रयागराज, मथुरा और सहारनपुर, यहाँ पर ये तैनात है। उत्तर प्रदेश सुरक्षा बल का जो गठन है वो सितंबर 2020 में ही अभी किया गया है। ये बहुत पुराना बल कोई नहीं है, ऐसा मत समझिएगा। तो सी ऑप्शन इसका, ये सिक्स्थ जो बटालियन होगी वो कहां पर? अयोध्या में। उत्तर प्रदेश सरकार किन जिलों में पीपीपी मोड के माध्यम से मेडिकल कॉलेज स्थापित करेगी? ये अक्सर चर्चा में बना रहता है, अक्सर न्यूज़पेपर में ये छपता रहता है कि पीपीपी मोड के माध्यम से मेडिकल कॉलेज बनने जा रहे हैं। तो संभल और महाराजगंज में ये निर्णय पहले लिया गया था, आगे और भी इसको विस्तारित किया जा रहा है। आगे प्रश्न आपको मिलेंगे, तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल ये करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में यूएनईपी द्वारा जारी फ्रंटियर रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश के किस जिले को दुनिया का दूसरा सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषण वाला शहर बताया गया है? तो दूसरा दुनिया का, पूरी दुनिया में, तो ये मुरादाबाद है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। ये शहर है मुरादाबाद, पूरी दुनिया में दूसरा ऐसा शहर है जहां पे सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषण है। प्रथम स्थान पे कौन है? तो ये है ढाका। ढाका है बांग्लादेश की राजधानी, ये प्रथम स्थान पे है। और जो अपना मुरादाबाद है, मुरादाबाद किस लिए जाना जाता है जरा ये बताइएगा। एक जिला एक खेल योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई है? तो उसी तर्ज पे जैसे एक जिला एक उत्पाद, तो उत्तर प्रदेश सरकार ने एक जिला एक खेल योजना शुरू की। सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम लगातार आपके लिए ऐसे प्रयास करते हैं जो फ्रूटफुल होते हैं, फालतू की कोई चीज़ें नहीं, जिसको पढ़ के, जिसको सुन के, जिसको समझ के आपको लाभ मिले, वही काम हम करते रहते हैं। उत्तर प्रदेश में जल जनित और वेक्टर जनित बीमारियों के प्रसार को रोकने के लिए किस अभियान की शुरुआत की गई है? तो ये अभियान है दस्तक। कौन सा अभियान है? दस्तक। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जल जनित और वेक्टर जनित बीमारियों के प्रसार को रोकने के लिए यह अभियान है। इंसेफ्लाइटिस, डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया, इन सबको कंट्रोल करने की बात इसमें की गई। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस व्यक्ति को अंतर्राष्ट्रीय हिंदी गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह है गंगेश दीक्षित, जौनपुर के ये रहने वाले हैं और जौनपुर में एक नागरिक पीजी कॉलेज है, स्नातकोत्तर महाविद्यालय, वहीं में ये विभागाध्यक्ष के तौर पे काम करते हैं। गंगेश दीक्षित अंतर्राष्ट्रीय हिंदी गौरव सम्मान प्राप्त करने वाले व्यक्ति बने हैं और नेपाल की एक संस्था के द्वारा ये सम्मान दिया गया है। उत्तर प्रदेश के किस जनपद में नए तराई हाथी रिजर्व की स्थापना की जा रही है? आगे इस पे और अपडेट हम आपको देंगे आगे। और ये पूरी श्रृंखला है, तो ये जो पूरी श्रृंखला है कंप्लीट देखने के बाद में सारे क्वेश्चन आपके अपडेट भी हो जाएंगे, जहां पर जो अपडेट करना है। और ये पूरी श्रृंखला पूरे साल को कवर कर रही है, तो साल भर के करंट अफेयर कई बार जब अपडेट होते हैं तो उसमें कंफ्यूजन भी होता है, वो कंफ्यूजन भी आपका दूर हो जाएगा। तो उत्तर प्रदेश का ये लखीमपुर खीरी है, सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। तो लखीमपुर खीरी जो है इसमें तराई हाथी रिजर्व की स्थापना की जा रही है और ये तराई हाथी रिजर्व जो है इसका नाम ही यही रखा गया है, तराई बेल्ट है, नाम ये रखा गया है। एक शिवालिक हाथी अभ्यारण्य है, उसके बाद ये दूसरा हाथी अभ्यारण्य हमारे यहाँ पे ओपन किया जा रहा है, तो इसका लखीमपुर खीरी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर को बेहतर कोविड प्रबंधन के लिए कोविड इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? Covid innovation award, Covid innovation award जो है ये वाराणसी को दिया गया है। किसको? वाराणसी को। ये ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सूरत में एक कार्यक्रम हुआ था, तो वहीं पर केंद्रीय शहरी विकास मंत्री जो थे उन्होंने वाराणसी को ये पुरस्कार दिया। अब वाराणसी को पुरस्कार दिया जाएगा तो यहाँ के जो ऑफिसर होंगे वो जाएंगे, लेंगे, डीएम होंगे या यहाँ के कमिश्नर होंगे वो जाके लेंगे। नॉर्मली डीएम जाके इस पुरस्कार को लेते हैं। अगले पार्ट में हम आगे के 60 प्रश्न और करेंगे, 61 से लेके 120 तक के, और फिर उसका नेक्स्ट पार्ट होगा 121 से 180 तक का, और उसके बाद में फिर 181 से 240 तक का। तो आप हमसे जुड़े रहें, एक दिन गैप करके वो पार्ट आपको मिल जाएगा। और आप इसको मैक्सिमम शेयर करें, जितना शेयर कर पाएं उतना शेयर करें, ये सबके लिए लाभकारी है। आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस सेशन से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।